एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में दो दोस्त रहते थे, मोहन और सोहन। दोनों बचपन से ही अच्छे दोस्त थे और साथ में खूब मस्ती करते थे। एक दिन दोनों ने फैसला किया कि वे गांव के पास की नदी में मछलियां पकड़ने जाएंगे। वे अपने साथ मछली पकड़ने का जाल लेकर नदी के किनारे पहुंचे और मछलियां पकड़ने लगे। कई घंटे बीत गए, लेकिन उन्हें कोई बड़ी मछली नहीं मिली। तभी अचानक मोहन ने देखा कि जाल में एक चमकदार सुनहरी मछली फंसी हुई है। वह मछली को निकालने के लिए उत्साहित हो गया और जल्दी से जाल को खींचने लगा। जब मोहन ने मछली को देखा तो वह चकित रह गया। यह कोई साधारण मछली नहीं थी, बल्कि एक जादुई मछली थी जो बोल सकती थी। मछली ने मोहन से कहा, मुझे छोड़ दो। अगर तुम मुझे छोड़ दोगे तो मैं तुम्हारी एक इच्छा पूरी करूंगी। मोहन ने सोहन से सलाह ली। सोहन ने कहा, यह एक सुनहरा मौका है, हमें सोच समझकर इच्छा मांगनी चाहिए। दोनों ने थोड़ी देर विचार किया और फिर मोहन ने कहा, हम चाहते हैं कि हम दोनों हमेशा खुश और समृद्ध रहें। सुनहरी मछली ने कहा, तुम्हारी इच्छा पूरी होगी। और फिर वह नदी में गायब हो गई। कुछ ही दिनों में मोहन और सोहन की जिंदगी बदल गई। उनकी मेहनत रंग लाई और वे आर्थिक रूप से संपन्न हो गए। उनके खेतों में अच्छी फसल होने लगी और उनके व्यवसाय में भी बहुत लाभ हुआ। वे दोनों खुशहाल और संतुष्ट जीवन जीने लगे। कुछ समय बाद गांव के अन्य लोगों ने भी मोहन और सोहन की सफलता देखी और जानना चाहा कि उनका रहस्य क्या है। मोहन और सोहन ने सभी को अपनी कहानी सुनाई और उन्हें बताया कि सच्ची खुशी और समृद्धि का राज मेहनत, ईमानदारी और दूसरों के प्रति करुणा में है। गांव के लोग भी मोहन और सोहन के उदाहरण से प्रेरित होकर अपनी जिंदगी में सकारात्मक बदलाव लाने लगे। वे भी मेहनत और ईमानदारी से काम करने लगे और उनके जीवन में भी खुशहाली और समृद्धि आने लगी। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि जीवन में सच्ची खुशी और समृद्धि मेहनत, ईमानदारी और करुणा से ही मिलती है। जब हम दूसरों की भलाई के लिए सोचते हैं और मेहनत करते हैं तो हमारी जिंदगी में भी सकारात्मक बदलाव आते हैं।